ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत Sri Goswamy तुलसीदास जी द्वारा विरचित Sri Ramcharit Manas के अयोध्या कांड से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या अब मैं करने चाहता हूँ। अब क्या हुआ, कैकेयी की बहुत मर्मभेदी वचन सुनकर राजा ने कहा कि तू कुछ भी कह, इसमें तेरा कुछ भी दोष नहीं, मेरा काल ही तुझे मानो पिशाच होकर लग गया है, जो तुझसे यह सब कहला रहा है। कहते हुए अब आगे क्या हुआ, गोस्वामीतुलसीदास जी के शब्दों में पद और पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। चाहत न भरत भूपतहि भोरें, बिधि बस कुमति बसी जिय तोरें। सो सबु मोर पाप परिनामू, भयउ कुठाहर जेहि बिधि बामू। सुबस बसिहि फिर अवध सुहाई, सब गुन धाम राम प्रभुताई। करिहहिं भाई सकल सेवकाई, होइहि तिहुँ पुर राम बड़ाई। तोर कलंकु मोर पछताऊ, मुयहुँ ना मिटिहि ना जाइहि काऊ। अब तोहि नीक लाग कर सोई, लोचन ओट भैटू मुँह गोई। जब लगि जियौं कहउँ कर जोरी, तब लगि जनि कछु कहसि बहोरी। फिर पछतैहसि अंत अभागी, मारसि गाई नहारू लागी। परेउ राव कहि कोटि विधि काहे करसि निदानु। कपट सया कपट सयानि न कहति कछु जागति मनहु मसानु। देखिए अब क्या हुआ, जिस प्रकार दशरथ जी बता रहे हैं कि आगे होने वाले भविष्य के बारे में भी बता रहे हैं। चाहत न भरत भूपतहि भोरें, बिधि बस कुमति बस जिय तोरे। सो सब मोर पाप परिणाम, भयउ कुठाहर जेहि विधि बामू। देखिए आप तो मांग रहे हैं, लेकिन भरत तो भूल कर भी राजपद नहीं चाहते। होनहार वश तेरे ही जी में कुमति आ बसी, यह सब मेरे पापों का परिणाम है, जिससे कुछ समय मतलब ऐसे बेमौके असमय विधाता विपरीत हो गया है। सुबस बसी ही फिर अवध सुहाई, सब गुण धाम राम प्रभु ताई। करिहहिं भाई सकल सेवकाई, होइहि तिहुँ पुर राम बड़ाई। देखिए तेरी उजाड़ी हुई ये सुंदर अयोध्या फिर भली भांति बसेगी और <clears throat> समस्त गुणों के धाम श्री रामचंद्र जी की प्रभुता भी होगी। सब भाई उनकी सेवा करेंगे और तीनों लोकों में श्री राम की बड़ाई होगी। तोर कलंकु मोर पछताऊ, मुयहु न मिटहि ना जाइहि काऊ। अब तोहि नीक लाग कर सोई, लोचन ओट भैटू मुँह गोई। देखो अब केवल तेरा कलंक और मेरा पछतावा मरने पर भी नहीं मिटेगा या किसी तरह नहीं जाएगा। अब तुझे जो अच्छा लगे वही कर, मुंह छिपा कर मेरी आंखों की ओर जा बैठ, क्योंकि यहाँ से दूर रहो, अट जाओ, मुझे मुंह ना दिखाना। जब लगी जीवऊं कहूँ कर जोरी, तब लगी जन कछु कहसि बहोरी। फिर पछतई हसी अंत अभागी, मारसी गाई नहारु लागी। मैं हाथ जोड़कर कहता हूँ कि जब तक मैं जीता रहूँ तब तक फिर कुछ ना कहना, अर्थात मुझसे ना बोलना। अरे अभागिनी, फिर तो अंत में पछताएगी जो तू नहारू मतलब तांत के लिए गाय को मार ही रही है। परेवु राव कही कोटि विधि काहे करसि निदानु, कपट सयानि न कहति कछु जागति मनहु मसानु। राजा दशरथ जी बता रहे कि करोड़ों प्रकार से समझा कर और यह कह कर कि तू क्यों सर्वनाश कर रही है, पृथ्वी पर गिर पड़े, पर कपट करने में चतुर कैकेयी कुछ बोलती नहीं, मानो मौन होकर मसान जगा रही और दास स्मशान में बैठकर प्रेत मंत्र सिद्ध कर रही हो। इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में अर्थ बताना चाहता हूँ। दशरथ जी बता रहे हैं कि भरत भूल कर भी राजा होना नहीं चाहते हैं। होनहारवश तेरी ही जी में इस प्रकार की कुबुद्धि छा गई। यह सब मेरे पापों का ही परिणाम है, जो कुछ समय में विधाता प्रतिकूल हो गया। तुम्हारे द्वारा उजाड़ी हुई, उजाड़ी गई यह सुंदर और पृथ्वी का स्वर्ग अयोध्या फिर भली भांति बसेगी और समस्त गुणों के स्थान श्री राम की प्रभुता भी हो जाएगी। सब भाई मिलकर उनकी सेवा करेंगे और तीनों लोकों में श्री राम की प्रशंसा होने लगी। लेकिन तेरा कलंक और मेरा पछतावा तो मरने पर भी नहीं मिटेगा, यह कभी भी नहीं जाएगा। अब तुझे जो अच्छा लगे वही कर, आंखों की ओट में मुंह छिपाकर बैठ, मेरे सामने से हट जा, मुझे अपना मुंह नहीं दिखाना। मैं हाथ जोड़कर कहता हूँ कि जब तक मैं जीता रहूँ तब तक तो फिर मुझे कुछ ना कहना। अरे अभागिनी, तो फिर अंत में पछताएगी, क्योंकि नहारू अर्थात यहाँ तांत, नहारू के अनेक अर्थ होते हैं। एक अर्ध तृण है, एक बंधन लगी हुई मतलब गाय, बाघ का बच्चा, और भरत तो नाहर का शेर का बच्चा है। वो ऐसे ऐसे अनेक राज्य अपने बाहुबल से छीन सकता है। और इसका और एक अर्थ भी है, नाहरुआ रोग भी है। नहर के लिए गाय को मार रही है, राजमाता कहलाने के सुख के लिए तो अपने पति का वध कर रही हो। और अंत में देखिए, परेव राव कही कोटि विधि काहे करस निदान, कपट सयान न कहत कछु जागत मन हो मसान। करोड़ों तरह से कह समझा कर कि तू मेरा सर्वनाश क्यों कर रही है। राजा पृथ्वी पर गिर पड़े, पर कपाट कपट करने में चतुर कैकेयी ने कुछ भी उत्तर ना दिया। और मानो वो मौन होकर मसान जगह अर्थात स्मशान में प्रेम मंत्र सिद्ध कर रही हो। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन नारायण।